नमस्कार, आप सुन रहे हैं Radio Hindustan और मैं हूँ आपके साथ मनीषा। आज दीपावली के इस पावन अवसर पर मैं आपसे रूबरू कराऊँगी अपनी Radio Hindustan की एक साथी, जिनकी बोली जिनकी बोली लगता है जैसे शहद से घुली हुई है, मिठास की खान है। जब आप उनकी आवाज़ को सुनते हैं तो वो सीधे दिल में उतरती जाती है। कहने को तो वो विज्ञान की शिक्षिका हैं, साइंस की टीचर हैं, लेकिन दिलों को जीतती हैं, स्वतंत्र लेखन करती हैं और यूट्यूब के चैनल पर किस्से कहानी भी सुनाती हैं। और जब किस्से कहानी सुनाती हैं तो अपने नरेशन से, अपनी मेधा से सबके दिलों को जीत लेती है। यूँ तो उनका नाम है प्रभा झा, प्रभा रोशनी, लेकिन उनका जो राइटर्स नेम है, लेखकीय नेम है, वो है Swayamprabha Jha. स्वयं यानी कि अपने आप में एक रोशनी। धरती पर इनका अवतरण हुआ 10 सितंबर को। और वैसे तो हम ये जानते हैं कि जो रोशनी होती है, जो रोशनी होती है वो अपनी रोशनी से न केवल स्वयं को उजाला देती है, बल्कि बल्कि अपनी रोशनी से सारे समस्त संसार का तम हर लेती है। तो इसी तरह से हैं Swayamprabha Jha. जितनी खासियत उनकी आवाज़ में है और उतनी ही खासियत उनकी पर्सनैलिटी में है। जो मीठी मुस्कान उनके चेहरे पर आती है वो भी मनमोहिनी है। तो इनका एक नाम जो मेरे दिल से निकलता है इनके लिए वो है मनमोहिनी, मनमोहिनी ऑफ Radio Hindustan. प्रभा जी ने, स्वयं जी ने बीए किया केमिस्ट्री से, बीएससी I mean to से, और बीएड किया इन्होंने। इसके अलावा इन्होंने पीजी डिप्लोमा लिया है इन सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग। इनकी कई सारी बुक्स जो है वो पब्लिश हो चुकी हैं, जिनमें से कुछ है कोम्पल, हिंदी कविता संग्रह, और है बिहार की कविताएँ पुस्तक। इसके अलावा एक है उगैत सूर्य देश में। तो यहाँ जब बिहार का नाम आता है तो एक खासियत और बताती हूँ मैं स्वयं जी की, और वो है इनकी बिहारी। बिहारी में तो कुछ और ही अलग रस घुल जाता है। जब इनकी बिहारी भाषा में जब ये बोलती हैं तो वो एक अलग ही रस बहता है हमारे कानों में।
इन्होंने कई मैथिली कविता का पाठ किया है, कथा पाठ किया है, साहित्य अकादमी और नई दिल्ली के देश भर में आयोजित कई कार्यक्रमों में। 500 से अधिक कविता, कहानियाँ, आलेख, इंटरव्यू, विज्ञान नाटक देश की प्रमुख पत्र पत्रिकाओं में प्रकाशित हो चुके हैं इनके, जैसे कि हिंदुस्तान, रांची एक्सप्रेस, दैनिक भास्कर, आज, वागर्थ, कथादेश, मैथिली पत्रिका है जैसे अंतिका, इसके अलावा और भी बहुत सारी। आकाशवाणी दरभंगा और बाद में आकाशवाणी पटना से इन्होंने हिंदी और मैथिली दोनों में कई बार काव्य पाठ भी किया है। आकाशवाणी में 2003 से लेकर 2014 तक समाचार वाचन भी किया है और दूरदर्शन पटना में कई इंटरव्यू और कवि गोष्ठियों का संचालन भी स्वयं जी कर चुकी हैं। चेतना समिति पटना द्वारा आयोजित कई काव्य संध्याओं का भी इन्होंने संचालन और संयोजन किया है और इनको राष्ट्रभाषा परिषद बिहार सरकार का साहित्य सेवी सेवी सम्मान कोम्पल काव्य संग्रह के लिए मिल चुका है। सुभद्रा कुमारी चौहान रजत पत्र सम्मान हिंदी भाषा साहित्य परिषद पटना द्वारा भी स्वयं जी सम्मानित हो चुकी हैं। इनको best script award National Council of Science Museum Kolkata द्वारा विज्ञान नाटक के लिए भी मिल चुका है। तो गुणों की जो है ये खान, स्वयं प्रभा है जिनका नाम। करती हूँ मैं इनको दिल से नमन और देती हूँ दीपावली की अनंत शुभकामनाएँ। Radio Hindustan की हैं स्वयं जी शान। तो ऐसे ही हमारा साथ बढ़ता रहे और Radio Hindustan पर और अलग अलग मंचों से स्वयं जी की चमक ऐसे ही बिखरती रहे और पूरी संसार में, पूरे संसार में इनका नाम रोशन होता रहे। और सौभाग्यशाली हैं हम कि हमें स्वयं जी के साथ कार्य करने का सुअवसर प्राप्त हुआ है। तो स्वयं जी, आपके बारे में बोलते हुए मुझे बहुत बहुत अच्छा लग रहा है और शायद ये और भी लंबा हो सकता था, एपिक हो हो सकता था आपके बारे में यदि बोलने बैठे तो हम, लेकिन आज मैं यहीं अपनी वाणी को विराम देती हूँ और दिल से आपकी प्रतिभा को नमन करती हूँ। आशा है आपकी ये मिठास आवाज़ की भी और मुस्कान की भी हमेशा अनेकों हृदयों को उजाला देती रहेगी और हम उसके रस में हमेशा डूबे रहेंगे। तो सुनते रहिए Radio Hindustan और मिलते रहिए Radio Hindustan की खान से निकलने वाले नए नए रत्नों से।